आज मैं आपको चिकन रेशा कबाब की रेसिपी बताने वाली हूँ जो के बहुत एजी है और विदिन हाफ एनार बन जाती है सो चलते हैं अब चलके देखते हैं रेसिपी लेट्स गो कबाब के लिए एक किलो चिकन को मैंने कूकर में गला लिया था और उसके बाद में इसे श्रेट करके मैंने निकाल लिया है पुरा अब मैं इसे ग्राइंडर में ब्लेंड करूँगी once हमने chicken को grind कर लिया है अच्छी तरह से इसके अंदर एक tablespoon घी डालके हमने से grind कर लिया है now हमें आगे recipe के लिए चाहिए two medium size onions, handful of parsley, एक capsicum medium size 1 tablespoon ginger garlic paste, 1 and a half teaspoon namak, 1 teaspoon dhaniya powder, 1 teaspoon garam masala, 1 teaspoon zira powder, 1 teaspoon black pepper powder, 1 teaspoon turmeric, 4-5 green chillies, चोटे-चोटे कटे हुए handful of coriander, अब हम लोग इसके अंदर capsicum और onion को grind करेंगे अब हम इन्हें grind करेंगे अब हम लोगोंने capsicum और onion को grind कर लिया है उसका ये fine paste बन गया है अब ये सब मैं इसके अंदर डालूँगी और फिर chicken mix करूँगे तो देखिए मैंने chicken रेशा कबाब का बैटर रेडी कर लिया है उन सब को mix करके एक सांथ अब मैं पानी की help से चोटे-चोटे से कबाब बनाऊंगी medium size के तो अब ये हम इस कबाब बनाएंगे मैंने पहले अपना हैंड पानी में डिप कर लिया था इस तरह से हम राउन राउन चिकन रेशा कबाब बनाएंगे हमारे चिकन रेशा कबाब रेडी है हम इसे फ्राई करने से पहले हाफ एन और के लिए फ्रीज के अंदर रखेंगे अक्टर हाफ एक अकर्गाइं निकालेंगे और फिर फ्राइब करने के लिए 1 एला प्रेड़ क्रांद क्रूम तो अब इसे हम अंड्या और ब्रेट क्रम्स में डिप करने के बाद में फ्राइ करेंगे यह मैंने थोड़ा साइल लिया है पैंग में इसमें एक एक करके आड़ करूंगे अब देखिए हमारे चिकन रिशा का बाद फ्राइ हो रहे हैं इन्हें मीडियम तो हाई फ्लेम में आप फ्राइ कर सकते हैं विकोस अल्रेडी अंदर की चिकन बॉइल हुई लिए देखिए इसका कलर कितना प्यारा हो गया है लाइट ब्राउन इसे मैंने टर्न किया रहे हैं तब आपके इसे आप देखिए और इसे टर्न करते जाएं देखिए अभी हमारे रिशा कबाब रेडी है अब हम इसे टिशाओट करेंगे तो देखिए हमारे चिकन रिशा कबाब विद मिंट चन्ट नी रेडी है यह जो हम इसे- अच्ग मिंट रेडि़ से लाओब्ड़ी है आओवारे सेंठेट झाल झाल